हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप अपने YouTube videos में टैग्स कैसे लगा सकते हैं। आपका चैनल चाहे जिस भी कैटेगरी का हो, वीलॉग करते हैं, कुकिंग वीडियोस बनाते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट है, या फिर आप इस तरीके से एजुकेट करते हैं, किसी भी कैटेगरी का आपका चैनल हो, सही और ट्रेंडी टैग्स कैसे लगाना है वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये। अगर आप अपनी वीडियोस को अपलोड करते हैं और उसमें सही टैग नहीं लगाते हैं तो इससे आपके चैनल की ग्रोथ बहुत ज़्यादा स्लो होती है, बिल्कुल ना के बराबर होती है। तो आज आपको मैं तीन तरीके बताने वाली हूँ टैग लगाने के, और लास्ट वाला जो टैग लगाने का तरीका है वो बहुत ही कम यूट्यूबर्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, सभी लोग शेयर नहीं करते हैं।
वीडियो को
शुरू करते हैं, पर उससे पहले हेलो फ्रेंड्स, मैं सुप्रिया सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ A2Z Content में। अगर ये वीडियो आपको पूरी देखने के बाद अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा यूट्यूब रिलेटेड ऐसी बहुत सी वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो सबसे आसान और कॉमन तरीका है, अगर आप बिगनर हैं, आप बहुत ज़्यादा ट्रिकी वाली चीज़ें नहीं समझ पाते हैं, तो ये टैग आप लगा सकते हैं जो कि मैं अब बताने जा रही हूँ, और सबसे ज़्यादा आसान तरीका है ये टैग लगाने का। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले चले जाएंगे यूट्यूब पे। सर्च के ऊपर हमें क्लिक करना है। आज मैं पाव भाजी बनाने जा रही हूँ और सर्च पे हमने क्लिक किया और हमने सर्च कर दिया पाव भाजी। ठीक है, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं आपको यूट्यूब खुद कुछ चीज़ें रिकमेंड कर देता है। तो आप देख सकते हैं कि इतनी सारे टैग्स आपको अपने आप यूट्यूब खुद सजेस्ट कर देता है कि ये सारे टैग्स आपके चैनल के लिए अच्छे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या-क्या लिखा है, पाव भाजी रेसिपी, पाव भाजी कैसे बनाएं, पाव भाजी मसाला, पाव भाजी, पाव भाजी कैसे बनाते हैं, पाव भाजी रेसिपी इन मराठी, पाव भाजी रेसिपी, पाव भाजी रेसिपी इन हिंदी। ठीक है, ऑडियंस यूट्यूब पे किस तरीके से किसी भी रेसिपी को सर्च करती है ये सारा का सारा यहाँ पे लिखा है। अब आपको क्या करना है, एक एक करके अपने जब आप वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो वहाँ पे जाके लिखना है। अब दूसरा तरीका मैं आपको बता देती हूँ जो कम लोगों को पता है। अब यहाँ पे हमने चैनल का जो प्रोफाइल है उस पर क्लिक किया। अब यहाँ, यहाँ पे लिखा गया है टर्न ऑन इनकॉग्निटो, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। चलिए यही सर्च करते हैं, tag kaise lagaye. तो यहाँ पे मैंने tag kaise lagaye ये टाइप कर लिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे टैग्स नीचे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, इतने तरीकों से ऑडियंस ने सर्च किया है कि टैग को कैसे लगाना है। तो अब आपको क्या करना है, आपको वो टॉपिक पर सर्च करना है जिस टॉपिक पर आप वीडियो बना रहे हैं। आपका टॉपिक कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो वो चीज़ जा कर के आपको सिंपली यहाँ पे लिख देना है और लिख देने के बाद आपके सामने जो भी टैग्स आएंगे वो सारे के सारे आपको क्या करना है, या तो स्क्रीनशॉट ले करके जा कर के अपने वाई टी स्टूडियो में वीडियो अपलोड करते समय लिख दीजिए, या फिर आप एक एक करके इस तरीके से यूट्यूब से देखिए और जाइए अपने वाई टी स्टूडियो में लिख दीजिए। अब इसमें लग जाता है थोड़ा टाइम, क्योंकि हम एक एक टैग जा करके देखेंगे और देख करके हम लिखेंगे। हमें यहाँ पे कॉपी और पेस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अब मैं आपको एकदम आसान तरीका बताती हूँ टैग कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ से हम कर देते हैं एग्ज़िट, ओके। और अब हम यहाँ से चले जाएंगे क्रोम पे, ठीक है। अब ये जो दो तरीके मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये वाला चीज़ आप क्रोम पे जाके ही कर सकते हैं, आप वाई टी स्टूडियो से नहीं कर सकते हैं। क्रोम पे हम सबसे पहले चले गए, यहाँ पे अब हमें सर्च करना है रैपिड टैग्स। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी लिखा गया है, मैं यूज़ करती हूँ इसे। लिखने के बाद हम सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप दूसरे नंबर पे ही देख सकते हैं rapid text grow quicker on YouTube. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पे लिखा गया है यूज़ टूल्स फॉर फ्री, ठीक है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे चलिए हम कुछ सर्च करते हैं। मान लीजिए हम सर्च कर लेते हैं थंबनेल कैसे बनाएं, थंबनेल कैसे बनाएं, ठीक है। ये मेरा टॉपिक है, मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया थंबनेल कैसे बनाएं। अब ये लिखने के बाद यहाँ पे सर्च बटन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करना है। अब आप देख सकते हैं आपके पास इतने सारे टैग्स आ जाएंगे आपके टॉपिक से रिलेटेड, और बहुत सारे टैग्स हैं ये, ठीक है। आप देख सकते हैं जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स होते हैं कैसे पता होता है कि क्या टैग्स लगाना है, इसी तरीके से सर्च करते हैं और टैग्स लगाते हैं। अगर हम एक एक टैग लिखने जाएं तो हम चार पांच टैग लिखने में ही थक जाते हैं, हमें थोड़ी सी बोरियत सी लगने लगती है, क्योंकि हमें टाइटल भी लिखना होता है, फिर डिस्क्रिप्शन भी उतना ही लिखना होता है और उसके बाद टैग्स भी लगाने होते हैं। अब तीनों जगह पर लिखते लिखते थोड़ा सा बोर होने लगता है, हम फिर टैग्स अच्छे से नहीं लगा पाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको फ़ायदा क्या होगा, आप देखिए यहाँ पे बहुत सारे टैग्स आपको दिख जाते हैं। अब आपको जो टैग अगर इसमें से आपको ऐसे लग रहा है कोई टैग मुझे ये नहीं चाहिए और बाकी सारे चाहिए, तो आप यहाँ पे सामने ही क्रॉस का भी बटन बना हुआ है, तो क्रॉस के बटन पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। चलिए मैं आपको एक करके दिखा देती हूँ, वीलॉग थंबनेल कैसे बनाएं, इसके ऊपर मैं क्रॉस करती हूँ।
तो देखिए इस क्रॉस के ऊपर टिक करेंगे तो अपने आप ही वो टैग हट जाएगा। तो आप रीड कर लीजिए, जो टैग आपको लग रहा है कि आपको नहीं चाहिए उसके ऊपर क्रॉस के ऊपर आपको क्लिक करना है तो वो वहाँ से हट जाएगा। ठीक है, अब सारे के सारे टैग्स मुझे मान लीजिए अब चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आप देख सकते हैं लिखा है कॉपी, कॉपी के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमने कॉपी के ऊपर क्लिक किया तो ये हो चुका है, कॉपी हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अपने चैनल को क्रोम में ओपन करना है और क्रोम में ओपन करने के बाद अपने description में और टैग में जा कर के इसे पेस्ट कर देना है। अगर आप वाई टी स्टूडियो में जा कर के करेंगे तो ये टैग नहीं लग पाएगा। इस है तो यहाँ से ये कॉपी हो गया। अब चलिए मैं आपको करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे जो मेरा चैनल है ऑलरेडी लॉगिन है, मैं हमेशा लॉगिन ही रखती हूँ, तो मैं आपको इसे लगा करके दिखा देती हूँ। यहाँ पे description में मैं गई और मैंने इस तरीके से प्रेस, प्रेस किया ज़ोर से, ठीक है, तो पेस्ट का ऑप्शन आया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये सारे के सारे टैग्स लग चुके हैं। इसी तरीके से आपको यहाँ पे, अ, टैग में भी जाना है और टैग में जा कर के भी आपको क्या करना है, इसी तरीके से पेस्ट कर देना है। तो ये देखिए मैं गई और यहाँ पे मैंने प्रेस करके रखेंगे थोड़ा सा और उसके बाद पेस्ट। तो इस तरीके से देखिए टैग लग गया है, ठीक है, अच्छे से टैग लग गया है यहाँ पे। लेकिन अगर आप वाई टी स्टूडियो में जा कर के ये काम करेंगे ना तो इस तरीके से टैग नहीं लगेगा, ये एक ही लाइन में पूरा आ जाएगा और सही से नहीं लग पाएगा। और कभी-कभी आपको ये एरर भी बता देगा, इनवैलिड कॉपीड टैग्स, इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। अब इसमें फ़ायदा ये हुआ कि आपको एक एक टैग्स नहीं लिखना पड़ा, आपने कॉपी किया, उसके बाद आप description में गए, आपने पेस्ट किया। अब मैं तीसरा तरीका आपको बता देती हूँ कैसे पता कर सकते हैं बड़े-बड़े यूट्यूबर्स अपने description में, अपने टैग में क्या लगाते हैं और किस वजह से उनकी सारी ही वीडियो में अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं। तो यहाँ पे हम प्ले स्टोर में चले जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद हमें सर्च करना है, हमें टाइप करना है टैग यू. टैग यू के ऊपर हम क्लिक करेंगे और थोड़ा सा टाइप करने के बाद हमें वेट करना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी टैग यू को डाउनलोड करके रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पे आ रहा है ओपन। अगर आपने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ नहीं है तो यहाँ पे लिखा हुआ आएगा गेट या फिर इंस्टॉल। तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। इस तरीके का पेज हमारे सामने आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हम चले जाएंगे यूट्यूब में। ठीक है, अब यहाँ से मैं सर्च करती हूँ रसमलाई रेसिपी। मैं ये सर्च कर लेती हूँ कुकिंग का। आप कुछ भी अपने टॉपिक से रिलेटेड सर्च कर सकते हैं। मैं अब यहाँ पे जो सबसे बड़े यूट्यूबर होंगे उनका हमें देखना है कि उन्होंने अपने टैग में क्या लगाया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कविता जी का किचन यहाँ पे ओपन है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेती हूँ। ये वीडियो सबसे पहले ही नंबर पे आई है, तो मैं चलिए इसी के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। अब ओपन करने के बाद यहाँ पे आप शेयर का ऑप्शन देख सकते हैं, शेयर करेंगे हम।
शेयर करने के बाद यहाँ से हम कर लेंगे कॉपी। कॉपी का ऑप्शन आ रहा है ना, कॉपी के ऊपर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम कर देते हैं एग्जिट और हम चले जाएंगे टैग यू. उसके बाद यहाँ पे फाइंड कॉम्पिटिटर लिखा हुआ है, देख सकते हैं ना यहाँ पे आप फाइंड कॉम्पिटिटर, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे एंटर कीवर्ड टू चेक, ठीक है, लिखा गया है। यहाँ पे हम थोड़ा सा ज़ोर से प्रेस करके रखेंगे तो ये देखिए पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे जो हमने कॉपी किया था वो पेस्ट हो गया। अब यहाँ पे चेक है, चेक के ऊपर हम क्लिक करेंगे, एक ऐड आ जाएगा क्योंकि ये बिल्कुल फ्री में हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें ऐड को थोड़ी देर देखना पड़ेगा और छोटा सा ही ऐड होता है, उसके बाद हम स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से स्किप कर देती हूँ। तो अब आप देख सकते हैं सर्च करने के बाद यहाँ पे जो टैग्स है वो ओपन हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इस टैग को कॉपी करना है, लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर कविता जी ने यहाँ पे अपना चैनल का नाम लिखा है तो आपको चैनल का नाम हटा करके वहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखना है। तो यहाँ से चलिए मैं इसे सबसे पहले कॉपी कर लेती हूँ, ठीक है। तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, इस तरीके से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये कॉपी हो जाएगा। अब कॉपी ऑल सेलेक्टेड टैग्स हो चुका है। अब यहाँ से हम निकलते हैं और वापस से मैं चलती हूँ अपने क्रोम में जा कर के मैं अपने चैनल को लॉगिन करती हूँ। अब यहाँ पे चलिए मैं टैग्स में आ चुकी हूँ ऑलरेडी। थंबनेल वाला मैंने आपको जैसे दिखाया था उसी के पास मैं दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे ज़ोर से प्रेस करके रखना है और पेस्ट। इस तरीके से आप अपनी वीडियो में टैग लगा सकते हैं और इस तरीके से टैग लगाने से आपकी वीडियो हमेशा ही सर्च लिस्ट में रहेगी और आपकी वीडियो में अगर व्यूज़ बिल्कुल भी नहीं आते हैं तो धीरे-धीरे व्यूज़ आना स्टार्ट हो जाएंगे। आप ये उम्मीद मत करिएगा कि अगर आपने नया-नया चैनल बनाया है और उसके बाद फिर आपने ये सारे टैग्स लगा दिए तो आप एकदम ही वायरल हो जाएंगे, तुरंत ही व्यूज़ आ जाएंगे और आपका चैनल ग्रो हो जाएगा। नहीं, यूट्यूब पर इसी तरीके से बहुत से लोग काम करते हैं और यही सारे टैग्स वो भी लगाते हैं, इसी तरीके से लगाते हैं। तो चैनल को ग्रो होने में थोड़ा टाइम तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन सही से Title tag description लगाने से हैशटैग भी ज़रूर लगाइएगा, आपका चैनल जो है धीरे-धीरे ग्रो ज़रूर होगा। जो बिगनर्स होते हैं, जो नए यूट्यूबर्स होते हैं, उन्हें बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता है कि क्या टैग लगाना है, किस तरीके से टैग लगाना है, टैग में लिखना क्या है, description में, टाइटल में हमें क्या लिखना है, बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता है। तो आप इस तरीके से अपने वीडियोस में description, Title tag लिख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी और हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। आपकी वीडियो हमेशा इनकोग्निटो यहाँ पे सॉरी ये हो चुका है। करते हैं बड़े बड़े यूट्यूबर्स से मैं सर्च करती हूँ, ये तो आप एकदम ही वायरल हो जाएंगे।